नमस्कार साथियों, तो आज है थर्टीएथ अक्टूबर 2024। बाजार की सेंटीमेंट आज थोड़ा सा वॉलेटाइल, थोड़ा सा वीक था, जहां पे निफ्टी एकदम गैप डाउन ओपनिंग के बाद ऑलमोस्ट रिकवर कर ही लिया था। एक बजे के आसपास ऑलमोस्ट रिकवर कर लिया था, कुछ समय के लिए पॉजिटिव भी पहुंच गया। उसके बाद देखिए सडन फॉल किया, एक घंटे के अंदर लगभग डेढ़ सौ से 180 पॉइंट की गिरावट हुआ और एट the end Nifty fifty की क्लोजिंग हुआ 24,340 पॉइंट पे, लगभग 0.51% गिरावट के साथ। इवन इस बारे में कल रात की साढ़े दस की वीडियो में हम लोग चर्चा किए थे कि आज बाजार थोड़ा सा कमजोर रह सकता है और इसके पीछे भी देखिए दो तीन मुख्य वजह है। सबसे पहली वजह ये तो है कि कल रात में भी हमने देखा था कि गिफ्ट निफ्टी की पोजीशन काफ़ी वीक चल रहा था। दूसरी बड़ी वजह यह भी है, बहुत सारे जो निफ्टी फिफ्टी की कंपनी उसकी रिजल्ट आउट हुआ था कल, यानी उनतीस तारीख को, रिजल्ट भी थोड़ा सा वीक था, जिस वजह से आज इंपैक्ट हमें काफ़ी नेगेटिव देखने को मिला। और तीसरी मुख्य वजह यह है कि बैंक निफ्टी, मतलब आज बैंक निफ्टी की एक्सपायरी था, मंथली एक्सपायरी, और जिसके चलते आप देख लीजिए बैंक निफ्टी भी सबसे ज़्यादा वीक था। मतलब निफ्टी फिफ्टी में गिरावट हुआ आधा परसेंट, बैंक निफ्टी में गिरावट हुआ एक परसेंट के आसपास, जबकि कल मतलब उनतीस तारीख को याद कीजिए बैंक निफ्टी दो परसेंट चल गया था, आज देखिए एक परसेंट गिर गया है ना। शुरुआत में हमने यहाँ पे भी देखा एकदम से गैप डाउन ओपनिंग, उसके बाद देखिए बावन हजार की लेवल ब्रेक किया और जैसे ही ब्रेक किया यहाँ पे बार बार क्या मिल गया, रेजिस्टेंस। मतलब एक सपोर्ट जब ब्रेक होता है ना वहां पे क्या बन जाता है, रेजिस्टेंस बन जाता है। उसके बाद देखिए पूरा का पूरा दिन फ्लैट था या तो थोड़ा कमजोरी था और अल्टीमेटली बैंक निफ्टी भी क्लोजिंग दिया zero point nine eight percent गिरावट के साथ। और एक बहुत बड़ी वजह यह भी है कि आईटी सेक्टर में कंटिन्यूअसली डिक्लाइन, ये बात भी आप लोगों ने नोटिस किया होगा, खास करके बड़े आईटी कंपनीज आप देख लीजिए, इन्फोसिस, टीसीएस, लगातार गिरावट। और इसके पीछे क्या मुख्य वजह है, वो है यूएस, यूएस में चुनाव। अच्छा, बाकी अगर हम बात करें सेक्टर वाइज, जैसे कि एफएमसी सेक्टर आज ठीक ठाक मूवमेंट दिया। अब, अब देखिए एफएमसी सेक्टर की वेटेज ज़्यादा नहीं है, वेटेज ज़्यादा किसके पास है, एक तो हो गया आपका बैंक निफ्टी, वो आज एक परसेंट गिर गया, और दूसरा हो गया आपका आईटी सेक्टर। आईटी सेक्टर भी आप देख लीजिए कितना 0.86% नीचे, यूएस में चुनाव है, और जिसके चलते देखिए कितना वॉलेटाइल कल रात में हमने देखा था, जहां पे डाउ जोन्स में गिरावट, नैस्डैक में तेजी, और आज सुबह भी सेम सिचुएशन चल रहा था डाउ जोन्स की फ्यूचर में, नैस्डैक की फ्यूचर में, जहां पे नैस्डैक की फ्यूचर पॉजिटिव में, डाउ जोन्स की फ्यूचर नेगेटिव में, और जिसके चलते आईटी सेक्टर आज गिर गया। अच्छा, ऑटो सेक्टर की बात करो, ऑटो सेक्टर भी लास्ट कुछ दिनों पे थोड़ा सा कमजोर चल रहा था, आज की डेट में देखिए कोई मूवमेंट नहीं हुआ, एकदम फ्लैट क्लोजिंग, एकदम फ्लैट क्लोजिंग, कुछ कुछ जगह पे गिरावट था, कुछ कुछ शेयर में, कुछ कुछ शेयर में तेजी भी था, ठीक है। अच्छा, आज जो सबसे बेस्ट पार्ट क्या था मालूम है, सिर्फ आज नहीं, लास्ट तीन दिन पे अगर आप ऑब्जर्व करेंगे, एक हो गया आपका मंडे, दूसरा हो गया यस्टरडे मतलब ट्यूसडे, और आज हो गया आपका वेडनेसडे। ये तीनों दिन पे ना मार्केट में चाहे कुछ भी हो जाए, पोर्टफोलियो में ना बम्पर तेजी हो रहा है। दोस्तों प्लीज मुझे कमेंट करके बताइए कि आपकी पोर्टफोलियो का आज क्या स्टेटस है, और इसके पीछे जो मेन रीजन जो कि कल रात की साढ़े दस की वीडियो में एकदम आखिरी मोमेंट पे मैं आपको कहा भी था, देखिए अगर स्मॉल कैप मिड कैप और पीएसयू चल गया ना, तो उस केस में चाहे मार्केट में गिरावट हो, तेजी हो, वॉलेटाइल मार्केट रहे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। भाई रिटेल इन्वेस्टर्स की पोर्टफोलियो में ना अक्सर मैं देखता हूं mid cap, small cap, PSU, ये तीन इंपॉर्टेंट सेक्टर की वेटेज थोड़ा ज्यादा होता है और जिसके चलते एक बहुत बड़ा चांस है कि आज बाजार में भले गिरावट हुआ, निफ्टी फिफ्टी, बैंक निफ्टी या बीएसई सेंसेक्स हो सकते हैं कि आधा आधा परसेंट, एक एक परसेंट नीचे आके क्लोजिंग दिया, बट आपकी पोर्टफोलियो आज बहुत अच्छा गेनिंग के साथ क्लोजिंग दिया। तो दोस्तों प्लीज मुझे बताइए कमेंट करके कि आज आपकी पोर्टफोलियो का क्या स्टेटस है। अच्छा, बात करेंगे कुछ और इंपॉर्टेंट अपडेट्स, जैसे कि ये देखिए कल रात में हमने क्या देखा था, डॉ जोन्स की बात करें थोड़ा नेगेटिव में क्लोजिंग दिया था। नैस्डैक की बात करें, ये देखिए एकदम सीधा ऑपोजिट। अब देखिए ऐसा होगा, इसके लिए मैं बार बार आपको लास्ट दो हफ्तों से बार बार यहाँ पे अलर्ट किया था कि इसके लिए प्रिपेयर हो जाइए। यूएस में जब तक ना ये चुनाव की प्रक्रिया है या प्रोसेस है ये कंप्लीट हो जाए, और वो कब कंप्लीट होगा, वो होगा दोस्तों फिफ्थ नवंबर। फिफ्थ नवंबर मतलब मोस्ट प्रॉब्ली मंगलवार पर आए नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक पे, ठीक है। तब तक दोस्तों आपको यूएस मार्केट वॉलेटाइल रहेगा और यूएस जितना वॉलेटाइल रहेगा उतना ही देखिए आपके IT sector में या तो गिरावट या तो ऐसे ही वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिलेगा। और अभी आप देख सकते हो डॉ जोन्स की फ्यूचर कहाँ पे है, 0.14% नीचे। अच्छा, एक और मजेदार चीज देखिए, जहां पे एक तरफ डॉ जोन्स की फ्यूचर नीचे, नैस्डैक की फ्यूचर की पोजीशन आप देखिए 0.22% ऊपर, मतलब कल रात की जैसा, कल रात में क्या हुआ था, डॉ जोन्स में गिरावट, नैस्डैक में तेजी। अभी आप देख सकते हो फ्यूचर में भी एकदम सेम। और आज तो एक बहुत इंपॉर्टेंट इकोनॉमिकल डेटा भी आउट होगा यूएस का। यूएस की जीडीपी डेटा की क्वार्टर थ्री की फर्स्ट प्रिडिक्शन डेटा, ये देखिए, ये देखिए, ये आज आउट होगा, ये थर्टीएथ अक्टूबर आज का डेट है। फोरकास्ट आया है वहां पे फेडरल रिजर्व की तरफ से तीन परसेंट के आसपास चांस ग्रोथ का। अब एक्चुअल क्या होगा उसके ऊपर भी मार्केट रिएक्ट करेगा। और दूसरी बात यह भी है कि देखिए कल निफ्टी फिफ्टी की एक्सपायरी है, मंथली एक्सपायरी, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा, जैसे कि कल रात की साढ़े दस की वीडियो में ये सारे जानकारी मैं आपको दे दिया था ना, आज भी साढ़े दस की वीडियो आ जाएगा। ये सारे डेटा, सारे इकोनॉमिकल जो न्यूज़ है सब कवर करेंगे कल मार्केट प्रेडिक्शन, तो देखना मत भूलिएगा। आज रात की साढ़े दस की वीडियो लगभग कोई दस चालीस से लेके पौने ग्यारह के भीतर आपको मिल जाएगा इसी चैनल के ऊपर। तो रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी को चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना दोस्तों, ठीक है। अच्छा, उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट अपडेट आया है आज की डेट पे, ये देखिए, ये एकदम लेटेस्ट अपडेट है आरबीआई की तरफ से। RBI secret mission this Dhanteras, bring back another 102 ton of gold from England. बहुत बढ़िया। अभी देखिए गोल्ड तो रिजर्व करना पड़ेगा क्योंकि देखिए डॉलर का कोई भरोसा नहीं है। मेरे बात को समझने की कोशिश कीजिए। ये जो कुछ दिन पहले ब्रिक्स की मीटिंग हुआ था ना रशिया पे, उसमें हमने देखा ऑलरेडी डॉलर को साइडलाइन करने के लिए ब्रिक्स करेंसी बहुत जल्द लॉन्च कर सकते हैं। अब देखिए उसका भी बहुत सारे प्रॉस एंड कॉन्स है, बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स आगे आएगा, उतना मतलब आसान भी नहीं होगा, बट हाँ इस मोमेंट पे ना गोल्ड जिस देश के पास सबसे ज़्यादा रहेगा वो काफ़ी फायदेमंद रहेगा। और जिस वजह से हमने क्या देखा, गोल्ड की प्राइस आप देख लीजिए आज की रेट में एकदम आसमान पे पहुंच चुका है, आसमान पे पहुंच चुका है गोल्ड की प्राइस, सबसे ज़्यादा पीक में पहुंच गई। इवन अगर आप देखेंगे ना गोल्ड की जो प्राइस है ना वो निफ्टी फिफ्टी से ज़्यादा रिटर्न दिया। मैं आपको दिखाता हूँ, एक मिनट रुकिए। निफ्टी फिफ्टी का लास्ट एक साल में रिटर्न कितना है, सत्ताईस परसेंट। थोड़ा नोट कीजिए, मैं आपको एकदम फुल लाइव दिखाता हूँ। निफ्टी फिफ्टी लास्ट एक साल में कितना रिटर्न दिया, सत्ताईस परसेंट। अब गोल्ड का प्राइस मैं आपको एक, एक मिनट रुकिए, देखिए गोल्ड, गोल्ड प्राइस टुडे मैं आपको दिखाता हूँ लाइव। ये देखिए गोल्ड का प्राइस लास्ट एक साल में, ये देखिए ये हो गया, ये कोलकाता के अकॉर्डिंग अलग अलग शहर में थोड़ा बहुत कम ज़्यादा होगा। ये देखिए, ये देखिए एकदम बॉटम से लेकर टॉप तक कैलकुलेट करें, ये देखिए ऑलमोस्ट तीस परसेंट के आसपास, ये देखिए ऑलमोस्ट तीस परसेंट के आसपास। तो आप समझ रहे हो ना, गोल्ड तीस परसेंट की रिटर्न दिया, ये अपने आप पे बहुत बड़ी बात है। और आप लोग अगर ये सोचते हो कि भाई ये जो कन्फ्लिक्ट चल रहा है चारों तरफ, रशिया यूक्रेन मिडिल ईस्ट में टेंशन चल रहा है, वो कम हो जाएगा, कम नहीं होगा, जस्ट वेट एंड वॉच, 2025 से और बढ़ सकता है, और भी बहुत सारे इशू आ सकता है। तो ऐसे, ऐसे में ना गोल्ड जिसके पास ज़्यादा होगा वो एक, अ, काफ़ी गेनिंग में रहेगा। गोल्ड हो गया, आपकी लैंड हो गया, इस टाइप की चीज़, ठीक है। अच्छा, अब बात करेंगे कुछ, अ, एशियन मार्केट, जैसे कि जापानीज मार्केट आज ठीक ठाक पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया। चाइना की मार्केट में आज गिरावट हुआ, उसके बाद हांगकांग मार्केट में भी आज गिरावट हुआ। देखिए आज ना केवल इंडियन मार्केट में गिरा, ये सारे मार्केट देखिए काफ़ी नेगेटिव। इंडियन मार्केट तो गिरावट में था ही, ताइवान की मार्केट में भी नेगेटिव में क्लोजिंग, ऑस्ट्रेलियन मार्केट, पाकिस्तान की मार्केट दोस्तों बहुत दिनों बाद, बहुत दिनों बाद बोलना गलत होगा, बहुत हफ्तों बाद आज नेगेटिव में क्लोजिंग दिया। यहाँ पे आप देख सकते हो कि एस ई हंड्रेड इंडेक्स जो है zero point seven seven percent नीचे क्लोजिंग दिया। कराची थ्री, थ्री जीरो भी ऑलमोस्ट वही zero point eight one percent नीचे आके क्लोजिंग दिया। तो वहाँ से दोस्तों अभी सेल ऑफ होना शुरू हुआ। लास्ट कुछ महीनों में तो बहुत बम्पर रिटर्न बहुत चल गया था एक्चुअली, ठीक है। अच्छा, अब चलिए देख लेते हैं कुछ इंडिविजुअल कंपनी की शेयर्स के बारे में। ये देखिए, अच्छा H D F C bank की बात करें, H D F C bank की शेयर आज क्लोजिंग दिया थोड़ा सा कमजोरी के साथ zero point eight five percent नीचे। रिलायंस इंडस्ट्री आज ठीक ठाक क्लोजिंग दिया। आईसीआईसीआई बैंक के अंदर गिरावट, आईसीआईसीआई बैंक चल गया था, रिजल्ट आउट, अ, यहाँ पे करने के बाद ना चल गया था, कंपनी की रिजल्ट भी अच्छा था। इन्फोसिस देखिए जैसे कि आज दो परसेंट गिर गया, अठारह सौ के नीचे क्लोजिंग दिया। विप्रो आज थोड़ा सा गेनिंग था। टी सी एस की बात करें फ्लैट क्लोजिंग। IT sector भी ऐसे ही वॉलेटाइल रहेगा, उसके लिए प्रिपेयर हो जाइए। आज ऑटो सेक्टर में भी थोड़ा बहुत कमजोरी था, टाटा मोटर्स गिरा है। अच्छा, आज एक्चुअली देखिए पी एस यू सेक्टर में ना काफ़ी अच्छा तेजी था। एच एल की शेयर आपको दिख रहा है कि एक परसेंट नीचे, बट एक्चुअल में अगर देखा जाए ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट टाइम आज एच एल की शेयर पॉजिटिव में ही था। बेल आप देख लीजिए, मैं आपको कल क्या कहा था कि बेल के अंदर एक अच्छा ब्रेकआउट होगा, आज देखिए टू नाइन्टी क्रॉस कर गया था। मार्केट की ये जो सेंटीमेंट है ना सेकंड हाफ में और ज़्यादा गिर गया, एक बजे के बाद ही देखिए एक्चुअली इसमें फॉल हुआ। अदरवाइज मार्केट अगर थोड़ा सा साथ मिल जाता ना मार्केट की, चल जाता शेयर, सीरियसली बोल रहा हूँ। और बाकी रेलवेज की तो बोलने की ज़रूरत नहीं है। एक्चुअली देखिए आज सरकार की तरफ से एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट साइन किया है, स्विट्जरलैंड रेलवे की तरफ, मतलब साथ, तो उसके ऊपर ना मैं लास्ट वीडियो में ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ। अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करूँगा चैनल पे विजिट करके एक बार चेकआउट करके आना। आज सारे रेलवे शेयर यहाँ पे चला है, तो बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, देख लेना जरूर, ठीक है। इधर भी अब देखिए पहुंच चुके ऊपर की तरफ, तो अभी चलेगा। बात ऐसा नहीं कि मैं हर बार आपको क्यों बार बार आप लोगों को कहता हूँ कि देखिए पेशेंस रखिए, P is equal to P is equal to P. बहुत लोग मुझे पूछते हैं इसका मतलब क्या होता है, P is equal to P is equal to P मतलब अच्छा पेशेंस, पेशेंस आप रखिए, उसके बाद क्या मिलेगा, प्रॉफिट मिलेगा। प्रॉफिट मिला तो क्या बनेगा, पैसा बनेगा। बहुत सिंपल फॉर्मूला है भाई, कुछ करने की जरूरत नहीं है। आप अगर मतलब कुछ महीना अगर पेशेंस नहीं रख सकते ना, कुछ नहीं होगा मार्केट में। फ्रस्ट मतलब फ्रस्ट्रेटेड पैनिकफुल लोगों के लिए मार्केट नहीं है। मेरे बात थोड़ा सा कड़वा लग सकता है, बट ये एकदम ग्राउंड रियलिटी है। अगर आपको लगे आप कॉन्फिडेंट हो कोई कंपनी के लगे चलो ठीक है ये चलेगा, वेट कीजिए, पेशेंस रखिए। देखिए आज कोचिन शिपयार्ड की बात करें, मझगांव डॉक की बात करें, गार्डन रिच की बात करें, पाँच पाँच परसेंट की अपर सर्किट लग गए, क्लोजिंग दिया। देखिए एंजल वन की शेयर भी आज ब्रेकआउट दे दिया। अब, अब तो आएगा मज़ा, अब मैं मज़ा लूंगा, बस देखते जाइए। बैंक ऑफ महाराष्ट्र सात परसेंट चल गया, ठीक है। डेटा पैटर्न दस परसेंट चल गया। अब देखिए small cap mid cap PSU में कैसा तेजी होता है, बस वेट एंड वॉच। बाकी दोस्तों देखिए मार्केट में चाहे देखिए मैं आपको बार बार क्यों बोलता हूँ कि देखिए यहाँ पे वेट कीजिए, पेशेंस रखिए, क्योंकि कंपनी अगर ठीक ठाक रहा ना, खास करके कंपनी की बैलेंस शीट, और इस बार हमने क्या देखा कि पीएसयू सेक्टर की परफॉर्मेंस टॉप नॉच हो रहा है। कोई भी सेक्टर आप उठा के देखिए पीएसयू में, आप हुडको को देख लीजिए, रेलवेज को देख लीजिए, डिफेंस को देख लीजिए, एक दो आउट हुआ है, मतलब जो मेन मेन कंपनी उसका तो आउट नहीं हुआ, बट जितने भी कंपनी आउट किया ना बहुत अच्छा। बाकी दोस्तों और कोई जानकारी पाना है मेरे से कमेंट करके बताइए। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।